ये दस्वीरे नोजा सेक्टर 135 की हैं यमना का जलसर बढ़ने से ये शेत्र डूब चुका है बड़ी बात ये है कि यहां बाट जैसे हाला दूगए है जिसकी चपेट में गौश आला भी आ गई है इस गौश आला में करीब 1500 से ज्यादा गौवश थे करीब 1000 गौवश को निक दाल कर सुरक्षित हिसान पर पहुंचाया गया है देखिए हमारे संबादाता अंकित शर्मा की ये खास रिपोर्ट गायों का संग्रेशन किया जा रहता उस पर काम किया जा रहता लेकिन आप यह देखेंगे कि यहां गौश आला की क्या इस्तिती है अगर मैं दिखाना चाहूं आपको तो आप यह देखी कि गाये इसमें कि डूबी हुही है पानी के अंदर और यहां की सफाई करमचारी है गायों के जो यहां पर रकर्खाव करते थे इस गोष आला को रकर्क रकरते थे उसका पूरा मैनेजमेंट यहां तक की नौइडाtat है और प्रिशासन की लोग, शासन की लोग और यह यहां के लोकल गाउओ वाले हैं वो भी समय गायों के बचाने में जोटे हैं कि किसी तरी यहीं पर पास में हैं जहांपर आई दिन ऐसी पार्टियां होती है और लोग बड़े पार्टी करते हैं अगर आप पीछे देखें तो जहां पर ही यह जो पूरी शेड हाउस बने हुए यहां पर गाएं रखी जाती ही थी लेकिन आप यह देखेंगे पूरी तरीके से जल मग चुकी है तो आप अंदासा लगा सकते हैं किस तरीके से अपने जान पर खेल के यह लोग पश्यों को बचाने का काम कर रहे हैं रहतकार यहां पर शुरू हो चुका है लोगों का यह मानना है कि बीते 48 घंटे में सबसे ज्यादा यहां पर पानी बढ़ा है इनको भी उमीद लगबक कितना समय लगा इतना पानी भरने के अंदर क्या मैनेजमेंट की तरफ से या शासन की तरफ से बताया नहीं गया था कि प्रसासन की तरफ से बिल्कुल बताया गया था अधिकारियों की तरफ से बताया गया था कि पानी है मगर पानी का जलिसतर इतने स्पीड से सबी आई हुए हैं सभी अपनी जो योगदान है इन गायों को बचाने में वो लगे वे जानमाल का खत्रा जह हुआ व तो हो ही चुका है अंदर की बात की जाए कि यहां पर बहुत लोग पशुपालन करते हैं देशी गाये बालते हैं गिर गाये भी पाली जाती है फार्म होसिस भी इन लोगों के तो लगब अभी कितने पशुव अंदर फसे हुएं क्यों कि हम तो भी भारी है अभी इस गौव साला में तो आपको सब्सक्राइब कोई उम्मीद पता नहीं है लेकिन हो सकता उम्मीद साम के ताम हो जाएगी कम होने की कि आप कुछ कह रहे थे नोएडा के सबसों ज्यादा यहाँ पर सफाई करमचारी लगे हुए हैं सबसों ज्यादा कोई भी अंदर दिखाए यहां पर समाज सेवक करते हैं वहीं अगर समाज को सवच रखने की बात आती है तो कहीं नहीं जो हमारे सफाई करमचारी वाले भाई हैं यह भी अपना पूरा योगदान दे रहे हैं और आप देखेंगे कि इनका पूरा शरीर पानी में डुवा हुआ है इन्हें किसी प्रकार का डर नहीं है कि कोई उन्हें साप काट जाए या कुछ भी काट जाए पूरी तरीके से ततपर हैं कि यहां पर किसी तरीके से गायों को सुरक्षित इस्थान पर पहुंचाया जाए उनकी सेवा की जाए और उनको किसी प्रकार की परिशानी नहों तो आज 135 गोशाला से हम थे यहां की जो गोशाला है वहां से पूरी रिपोर्ट आपको दिखाई किसांतक चनल के माद्दम से हम पूरी खवरेज यहां पर करेंगे और आपको दिखाएंगे यहां का रहल है खेती बाड़ी और मौसं के खबरों के लिए देखते लेगे किसांतक मुझे प्रसंता है किडवल इंजन की सरकार संकट के समय अपने अनदाता किसां भाई बेहनों के साथ खड़ी है खेती में सोर उर्जा के प्रयोग को बढ़ावा देने की केंद्र सरकार की नीती को उत्तर प्रदेश सरकार गती दे रही है मुख्यमंत्री योग यादित तिनात के नेत्रतों में उत्तर प्रदेश में सोलर पंप से सिचाई करने की योजना तेजी से फल खोल रही है राज्य सरकार सिचाई वेवस्था में बिजली की कमी और बाधाओं को देखते हुए लोगों को सोलर पंप लगवाने के लिए प्रोचसाहिद कर रही है मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना प्रदान मंत्री किसान उर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाभियान के तहट पूरे देश में शक्ती सोलर पंप योजना चलाई जा रही है जिसका उत्तर प्रदेश के किसान भरपूर लाव उठा रही है इस योजना के तहट खेत में सोलर पंप लगाने पर 75% की सबसुड़ी दी जा रही है स्कीम में 2, 3, 5, 7.5 और 10 होर्स पावर के सोलर पंप लगाने का प्राथान है जिसमें किसान 2, 3 और 5 होर्स पावर के पंप सबसे ज़ादा लगा रहे है मार्च 2017 में योग्या दितनाथ की सरकार बनने के बाद 31 मार्च 2023 तर प्रदेश में कुल 49,610 सोलर पंप लगाए गए सर हम अपने क्रिशिक केंदर पर जाते थे और वहीं पर हमें पता चला बैग्यानिक उदारा की मतब की सिचाई में सुविधा होती है और हमें बीजली के बील से मुक्ति मिलेगी और हमें फ्री में पानी मिल जाएगा तो हमने सुचा कि कैसे लगवाएं तो वहीं पर गए तो वो लोग बोले बताए इसके विशे में और वहीं से जानकारी लेकर के हमने इसे लगवाया है लागत में कमी आया क्योंकि हमें तो कास्ट बीजली का कास्ट से बचत हो गई सर कोई टेंसर नहीं है अब चाहिए हवा रहे पानी रहे बिजली जाए आए कोई मतलब नहीं है हमारा जब जी चाहेगा हम चला लेंगे सोलर पंप योजना का मुख्यो देश है खेती में विकल्पिक ओर्जा के उपियोग को बढ़ावा देना किसान सिचाई के लिए बिजली, पैटरोल और डीजल के पंप सेट पर निर्भर रहते हैं लेकिन सोलर पंप के प्रयोक से उनकी ये निर्भरता कम होगी और वो कम खर्च में अपने खेतों में सिचाई कर सकते हैं सरकार की कोशिश है कि खेती में वैकल्पिक ओर्जा के स्रोत के रोप में सोलर एनर्जी का जादा इस्तमाल किया जाए ताकि रापजी के किसानों की इससे चाई की समस्या दूर हो और वो कम लागत में अच्छी पैदावार कर सके मैंने जाकर अपने नजदीकी क्रिसी विज्ञान केंदर पर पता किया तो वहां के क्रिसी अधिक उपनी देशक ने हमें बताया कि सबसीडी पर सोलर पंप आया हुआ है जिससे किसानों की उत्पादन समता इमें बिजली की बचत के लिए आप इसको लगवा सकते हैं तो मैंने जाकर अपना खतवनी और बैंक का पास्बुक आधार कार लेकर जाकर रजिश्टेशन कराया और इस योजना का लाब पाया सोलर पंप सिर्फ किसानों के लिए ही फायदे मंद स्कीम नहीं है बलकि ये वैश्विक स्तर पर अच्छा प्रभाव डालने वाली दूर दर्शी योजना है सोलर एनरजी के स्थमाल से पूर्जा के पारंपरिक स्रोत जैसे पेट्रोलियम और बिजली को भी बचाया जा सकता है इसका तीसरा सबसे बड़ा फायदा है किससे प्रदूशन में कमी आती है इससे ये योजना विश्विस्तर पर चल रही क्लाइमिट चेंज की चिंता को भी कम कर रही है